रुकिए दोस्तों, यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बजाओ। दोस्तों यहाँ पे कल से लेकर के अभी तक की बहुत सारे क्रिएटर्स यहाँ पे बाजा बजवा चुके हैं और आपको बता चुके हैं कि भाई टिकटॉक से लेकर के और भी चाइनीज एप्लीकेशन 59 टोटल यहाँ पे बैन कर दिया गया है indian government के द्वारा। और यहाँ पे भाई कुछ लोगों को तो दिल में दुख दुख भी हो रही है कि यहाँ पे pubg तो नहीं यहाँ पे बैन हो जाएगा। तो मैं आप आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि pubg यहाँ पे क्यों नहीं बैन हुआ, इन 59 एप्लीकेशन में यहाँ पे pubg का नाम क्यों नहीं था, ठीक है। तो फिर चलिए करते वीडियो को स्टार्ट और देखते हैं कि आखिरकार pubg क्यों नहीं बैन हुआ। चलिए now let's get started. तो फिर दोस्तों ये चीज जानने के लिए कि भाई pubg को क्यों नहीं बैन किया गया, सबसे पहले हमें ये यहाँ पे जानना पड़ेगा कि आखिरकार ये 59 एप्लीकेशन को बैन क्यों किया गया। तो भाई सबसे पहला जो कारण था कि इंडिया और चाइना के बीच में यहाँ पे बॉर्डर्स पे टेंशन चल रही थी, तो यहाँ पे पेट्रियोटिज्म दिखाते हुए जितने भी यहाँ पे चाइनीज की एप्लीकेशन थी वो भाई जो कि इंडिया में बहुत ज़्यादा फेमस थी और लोग उसको बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे थे, उनको यहाँ पे बैन कर दिया गया। पहला जो रीज़न। दूसरा जो यहाँ पे रीज़न बताया गया वो ये था कि यहाँ पे प्राइवेसी लीक का मामला था। यहाँ पे ये भी जो चांसेस थे कि इंडियन लोगों के जो प्राइवेट डेटा है वो भाई चाइना के servers पे भी भेजे जा रहे थे, ठीक है। तो ये जो ये जो ना डेटा लीक का मामला था ये सबसे ज्यादा मेन था, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो रीजन है, ये क्या pubg पे अप्लाई होते हैं या फिर नहीं होते हैं, तो चलिए इसी को हम यहाँ पे फाइंड आउट करते हैं सबसे पहले। तो, तो फिर दोस्तों अगर सबसे पहले अगर हम बात कर ले कि भाई pubg वो कौन सी कंपनी है, चाइनीज है या फिर वो नॉन चाइनीज कंपनी है, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, शायद से आप लोग में से काफी सारे लोगों को पता ही होगा कि जो pubg जो सबसे पहले जो पीसी वाला गेम आया था वो एक्चुअल में ब्लू होल कंपनी है साउथ कोरियन, उसने यहाँ पे डेवलप किया था। यहाँ पे बैटल रॉयल एक जापानीज मूवी है जिसकी बेसिस पे उसी के तर्ज उसी की थीम पे इन्होंने यहाँ पे pubg जो है यहाँ पे बनाया था पीसी के लिए, जो कि बहुत ही ज्यादा फेमस हुआ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ब्लू होल को यहाँ पे pubg वाला गेम चाइना में लॉन्च करना था, लेकिन दोस्तों यहाँ पे उनको लॉन्च करना था मोबाइल पे। तो भाई यहाँ पे टेंसेंट के साथ में उन्होंने यहाँ पे एग्रीमेंट किया और टेंसेंट ने बोला कि हम इसको यहाँ पे डेवलप करेंगे मोबाइल के लिए और हम इसको यहाँ पे लॉन्च करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो पब्लिशर हो गया pubg mobile का वो एक्चुअल में हो गया टेंसेंट, और इसकी जगह पे यहाँ पे ब्लू होल में टेंसेंट के कुछ यहाँ पे इक्विटी टेंसेंट ने परचेज कर ली, ठीक। तो भाई हुआ क्या कि जब ये चाइना में लॉन्च हुआ तो चाइना की जो गवर्नमेंट थी उसने इसको कर दिया बैन, ठीक है। उन्होंने बोला था कि भाई ये हमारे यूथ को खराब जो करेगा, उसको ना एडिक्टिव बनाएगा वगैरह वगैरह, बहुत सारे उसने यहाँ पे एलिगेशन लगाया जिससे कि वो वाला गेम वहां पे हो गया बैन। तो वहां पे टेंसेंट ने वहां पे गवर्नमेंट से कुछ बातचीत करके वहां पे एक इसी का कॉपी वाला यहाँ पे वर्जन निकाला जिसका नाम दिया गया गेम वॉर फॉर पीस या गेम ऑफ पीस करके, ठीक है। तो ये वाला जो गेम था ना ये जो है ना चाइना में चलता है, जिसको हम लोग कहते हैं pubg चाइना या फिर ना चाइनीज pubg, ठीक। लेकिन जो यहाँ पे टेंसेंट ने जो पहला वाला गेम जो बनाया था, जिसका जिसको अभी हम लोग नाम देते हैं pubg mobile, वो इसने दूसरी जगह पे यहाँ पे लॉन्च करने स्टार्ट किया। तो यहाँ पे जो इंडिया में लॉन्च हुआ है वो भी जो है pubg mobile टेंसेंट के द्वारा यहाँ पे लॉन्च हुआ है। तो अगर देखा जाए तो भाई ये फुली तरीके से चाइनीज कंपनी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो है ब्लू होल का भी यहाँ पे स्टेक है। जिन लोगों को नहीं पता मैं आपको बता देता हूं कि भाई जो ब्लू होल है वो ना साउथ कोरियन कंपनी है, लेकिन भाई साउथ कोरिया पे अमेरिका की बहुत ज्यादा चलती है। ऐसा क्यों है? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच में बहुत ज्यादा लड़ाई चलती है और यहाँ पे जो नॉर्थ कोरिया है वो एक्चुअल में न्यूक्लियर पावर नेशन है और यहाँ पे साउथ कोरिया को बहुत ही तगड़ा सपोर्ट है अमेरिका के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे डेटा वगैरह को लेकर के अमेरिका तो भाई निश्चिंत जो रहता है pubg को लेकर के खासकर। लेकिन इसको हम यार पहले हम कर देते साइड में। आप लोगों को पहली चीज तो कंफर्म हो गई कि जो pubg mobile है ये फुली तरीके से केवल चाइनीज एप्लीकेशन ही नहीं है, बल्कि इसके अंदर साउथ कोरिया का भी स्टेक है, ठीक। तो पहला वाला रीजन अपने आप एलिमिनेट हो गया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो सेकंड वाला रीजन था डेटा लीक का, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो डेटा होते हैं ना वो एक सर्वर में सेव किए जाते हैं। और अगर हम यहाँ पे pubg mobile के servers की बात करें तो देखिए मैंने यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी में जाकर के देखा तो भाई इन्होंने यहाँ पे बहुत सारे सर्वर लिस्ट किए हुए थे, जहां पे प्रोमिनेंट servers जो जिनके इन्होंने नाम दिए थे वो थे सिंगापुर, हांगकांग, यूएस और चाइना। चाइना में भी इनका एक सर्वर है। तो भाई यहाँ पे सबसे बड़ा यहाँ पे संशय आता है कि भाई हमारा डेटा चाइना के सर्वर पे तो नहीं यहाँ पे भेजा जा रहा है। तो भाई उसके लिए मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे मैंने एक ईमेल किया था pubg वालों को ये चीज फाइंड आउट करने के लिए मॉर्निंग में ही कि भाई आखिरकार जो इंडियन यूजर्स हैं उनका डेटा कौन से सर्वर में आप सेव करते हैं। तो भाई फिलहाल के लिए तो मुझे वहां से कोई भी जवाब नहीं आया है, आप ये देख जो सकते हैं, यही हमने यहाँ पे मैसेज किया था, लेकिन फिलहाल अभी कोई जवाब नहीं आया। इसके साथ ही साथ में मेरे लिए एक शॉकिंग बात यह भी रही कि भाई pubg mobile का एक सर्वर यहाँ मुंबई में भी लोकेटेड है, लेकिन वो सर्वर केवल पिंग बेहतर देने के लिए है या फिर वो डेटा जो है सर्वर भी है, ये मुझे कंफर्म नहीं यहाँ पे हो पाया, क्योंकि मैंने बहुत ज्यादा कोशिश करी, मैंने बहुत रिसर्च भी करी, लेकिन वो डेटा सेंटर है या फिर केवल यहाँ पे जो है पिंग को ज्यादा बेहतर करने के लिए इन्होंने यहाँ पे एक सर्वर बनाया हुआ है, तो ये भाई कंफर्म नहीं हुआ। लेकिन अभी तक की जितना यहाँ पे मैंने रिसर्च वगैरह किया उससे मुझे यही चीज समझ में आई कि भाई ये जो है कोई डेटा सर्वर नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ पिंग के लिए है। लेकिन दोस्तों इन सबके बाद एक और चीज यहाँ पे सोचने वाली है। देखिए यहाँ पे जो गवर्नमेंट की इंटेलिजेंस एजेंसीज है उन्होंने बहुत ज्यादा रिसर्च करी थी ये सारी एप्लीकेशंस के ऊपर, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने 52 एप्लीकेशन की लिस्ट निकाली थी जिसपे उन्होंने बोला था कि ये स्पाई कर सकते हैं इंडियन यूजर्स के ऊपर, लेकिन उसके ऊपर यहाँ पे pubg का नाम नहीं था तब के समय में, ठीक। लेकिन उन्होंने बहुत सारे यहाँ पे एप्लीकेशन को यहाँ पे रिसर्च करने के बाद वो 52 एप्लीकेशन निकाली। उसके बाद अभी के समय में इन्होंने और भी बहुत सारे एप्लीकेशन पे यहाँ पे रिसर्च करी, लेकिन उसमें अगेन pubg का नाम नहीं आया और फाइनली इन्होंने यहाँ पे 59 एप्लीकेशन को कर दिया बैन। इसके बाद मैं एक चीज और आपको बताना चाहूंगा, जैसे टिकटॉक को बोलते हैं कि भाई आ, वो हमारा डेटा लीक कैसे जो है करेगा, तो आपको बता दूं कि यार इन द ये ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एटीन शायद से यहाँ पे एप्पल ने रंगे हाथों पकड़ा था क्लिप बोर्ड का डेटा चुराते हुए टिकटॉक को, जिसके बाद टिकटॉक ने उसको बोला था कि भाई हम अब से नहीं करेंगे। ये तो ना वही बात हो गई, चोरी करते हुए पकड़ लिया तो भाई माफ कर दो, अब से नहीं करेंगे। तो भाई चोरी करते हुए पकड़े गए तो ठीक है, नहीं अगर पकड़े गए तो डेटा जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है। तो भाई यही एक चीज थी। इसके बाद भाई यहाँ पे गवर्नमेंट ने बहुत सही यहाँ पे डिसीजन लिया। और हाँ दोस्तों एक चीज और भाई, अगर ये वीडियो पसंद आई ना अभी तक की जो भी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी, तो भाई प्लीज वीडियो को लाइक करके और वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब जरूर आप करिएगा और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी अमेजिंग डिटेल वीडियोस हम हमेशा आपके लिए लेकर के आते ही रहते हैं। और हाँ दोस्तों, इसके बाद अब अगर हम ओवरऑल अगर हम बात कर ले कि pubg वालों को यहाँ पे डरने की जरूरत है कि नहीं है, तो भाई मुझे नहीं लगता, क्योंकि अगर डरने की जरूरत होती तो पहली लिस्ट में ही pubg का नाम आ चुका होता। अभी भाई नहीं आया तो मुझे नहीं लगता इसके आगे दोबारा यहाँ पे pubg का नाम आएगा। सो फिलहाल के लिए तो मैं यहाँ पे 90% श्योर हूँ कि भाई pubg का नाम नहीं आएगा, लेकिन I don't know भाई यहाँ पे क्या कर सकती है गवर्नमेंट और यहाँ पे गवर्नमेंट की इंटेलिजेंस एजेंसी, क्या पता कुछ नया यहाँ पे निकल के आ जाए। लेकिन फिलहाल के लिए मोस्ट मोस्ट प्रोबेबली आप लोगों को निश्चिंत हो जाना चाहिए जो भी pubg लवर्स है। तो चलिए दोस्तों, this was it for this particular video. I hope you like this video, thank you. और हाँ, सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं। थैंक यू दोस्तों।